नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का। देखिए दोस्तों, हमने जो Computer के क्वेश्चन आंसर की सीरीज शुरू कर रखी है उसके 50 क्वेश्चन के बारे में अपन ऑलरेडी बात कर चुके हैं। आज अपन इक्यावन नंबर के क्वेश्चन से देखिए इसको शुरू करते हैं। देखिए टच स्क्रीन का जो उपयोग है वो किसके लिए किया जाता है? केवल इनपुट के लिए, इन, केवल आउटपुट के लिए, या इनपुट और आउटपुट दोनों के लिए, या मेमोरी डिवाइस के लिए? तो देखिए मेमोरी डिवाइस यहाँ पर हाईलाइट कर रखा है, लेकिन मेमोरी डिवाइस इसका आंसर नहीं होगा। इनपुट डिवाइस के लिए टच स्क्रीन का उपयोग किया जाता है, केवल इनपुट डिवाइस ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, आउटपुट डिवाइस का उपयोग करके उपभोक्ता कर सकते हैं। आउटपुट डिवाइस का उपयोग करके डाटा प्रिंट भी कर सकते हैं और डाटा देख भी सकते हैं। S D, S T, V G A आदि शब्द निम्न में से संबंधित हैं। तो ये गुणवत्ता प्रदर्शन से संबंधित हैं। S D, S T, V G A ये जो है वो गुणवत्ता प्रदर्शन से संबंधित हैं। बड़ी संख्या में लोगों के सामने प्रस्तुतिकरण करने के लिए निम्नलिखित में से किस आउटपुट डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? बड़ी संख्या में लोगों के सामने अगर आपको प्रेजेंटेशन देनी है तो आप प्रोजेक्टर का उपयोग कर सकते हैं। Computer के मॉनिटर को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए इसको वीडियो के नाम से जानते हैं। Computer का जो मॉनिटर होता है इसको वीडियो के नाम से जाना जाता है। सीपीयू में सीएमओएस चिप का उद्देश्य क्या होता है? सीएमओएस का उद्देश्य क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम और जो मदरबोर्ड होता है उसके बीच में इंटरफेस का कार्य करता है सीएमओएस। ठीक है, सीपीयू में जो सीएमओएस चिप होती है उसका मेन उद्देश्य क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम और जो मदरबोर्ड होता है उसके बीच में इंटरफेस का एक कार्य करती है। निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस है? इनपुट डिवाइस इनमें से कौन सी है? तो स्पीकर तो आउटपुट डिवाइस है, प्रोजेक्टर है वो भी आउटपुट है, प्लॉटर है वो भी आउटपुट है, लाइट पेन जो है वो एक इनपुट डिवाइस का कार्य करता है, लाइट पेन इसका आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस है? इनपुट डिवाइस कौन सी है? देखिए वही बात क्वेश्चन है वो रिपीट हो गया, लाइट पेन इसका आंसर हो जाएगा। बैंकिंग उद्योगों में चेक सत्यापित करने के लिए निम्नलिखित में से किस इनपुट डिवाइस का उपयोग किया जाता है? बैंक और जो उद्योग हैं उनमें चेक को सत्यापित करने के लिए मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर यानी कि एम आई सी आर का उपयोग किया जाता है। बिंदुओं यानी कि डॉट्स के विन्यास के द्वारा मॉनिटर पर निर्मित छवि यानी कि जो इमेज है वो क्या कहलाती है? तो इमेज जो है वो छोटे-छोटे पिक्सल से मिलकर बनी हुई होती है, इसलिए उसको किस नाम से जाना जाता है? पिक्सल के नाम से जानते हैं। डैश एक ऐसा इनपुट डिवाइस है, यानी कि आपको इनपुट डिवाइस का नाम बताना है जिसका उपयोग Computer की स्क्रीन पर रेखा या चित्र बनाने के लिए किया जाता है। तो देखिए इनमें से लाइट पेन का जो उपयोग है वो Computer के ऊपर रेखाएं या फिर चित्र बनाने के लिए किया जाता है। W Y S I W Y G इसका पूरा नाम निम्नलिखित में से कौन सा होगा? तो देखिए इसका पूरा नाम होगा what you is what you get. ठीक है, W Y S I W Y G इसका मतलब है what you is what you get. ये एक Computer की टर्म्स है, इसका नाम ये होता है।
निम्नलिखित में से कौन एक सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस नहीं है? Output device soft copy output device कौन सी नहीं है? तो देखिए प्लॉटर जो है वो एक सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस नहीं होता, ये एक हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस होता है। डैश एक आउटपुट डिवाइस है जो कि रेखाएं खींचने के लिए पेन का उपयोग करते हैं। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा प्लॉटर। प्लॉटर एक आउटपुट डिवाइस है जो रेखाएं खींचने के लिए पेन का उपयोग करता है। डैश इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं होता। कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं होता? तो जो लेजर प्रिंटर होता है वो आपका इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण नहीं होता। निम्नलिखित में से कौन एक सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस है? तो ये राजस्थान पुलिस में पूछा जा चुका है 2020 में। सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस इनमें से कौन सा है? तो ये आपका मॉनिटर होता है। बाकी ये आपको जो प्रिंटर दे रखे हैं ये हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है। मॉनिटर की ऊर्ध्व लंबाई का उसकी क्षैतिज लंबाई से जो संबंध होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसको एस्पेक्ट रेशियो के नाम से जाना जाता है। मॉनिटर की जो ऊर्ध्व लंबाई होता है उसका क्षैतिज लंबाई से जो संबंध होता है उसको एस्पेक्ट रेशियो के नाम से जानते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प Computer के लिए इनपुट डिवाइस का एक उदाहरण नहीं है? इनपुट डिवाइस का नहीं है तो प्लॉटर है वो एक आउटपुट डिवाइस का है, माइक्रोफोन इनपुट है, वेबकैम है, स्कैनर, ये इनपुट डिवाइस है, लेकिन प्लॉटर जो है वो आपका आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है, ये इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है। एक सफ़ेद दीवार पर Computer छवि प्रदर्शित की गई है, इसके लिए किस Computer डिवाइस का उपयोग हो रहा है? तो इसके लिए डेटा प्रोजेक्टर का उपयोग हो रहा है। निम्न विकल्पों में से असंगत को आपको चुनना है। तो देखिए एक तरफ आपको फर्मवेयर, रोम, हार्ड डिस्क और मुख्य मेमोरी दे रखी है। असंगत कौन सा है? देखिए रोम, मुख्य मेमोरी, हार्ड डिस्क ये अलग है, जो कि फर्मवेयर क्या है, एक तरीके का सॉफ्टवेयर है। रोम है, मुख्य मेमोरी है, यानी कि आपकी जो रैम है, रोम है, हार्ड डिस्क, ये सारे आपकी मदरबोर्ड में होती है, सीपीयू में होती है। लेकिन फर्मवेयर एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है, ये हार्डवेयर का उदाहरण नहीं होता, इसलिए असंगत आपको चुनना था, इसलिए फर्मवेयर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? आउटपुट डिवाइस इनमें से कौन सी नहीं है? तो अभी थोड़ी देर पहले अपने बात की थी, माइक्रोफोन जो होता है वो आपकी इनपुट डिवाइस होती है, आउटपुट डिवाइस नहीं होती। स्पीकर जो होता है वो आउटपुट होता है, प्लॉटर आउटपुट है, जबकि एलसीडी मॉनिटर आउटपुट है। लेकिन माइक्रोफोन जो है उसके माध्यम से आप अपनी आवाज़ है वो दूसरे के पास में पहुंचाते हैं, तो वो एक इनपुट डिवाइस का कार्य करता है। इनमें से कौन सी विशेषता फीचर Computer के माउस से संबंधित होती है? तो जो पॉइंटिंग डिवाइस होती है ये फीचर Computer के माउस से संबंधित होता है, पॉइंटिंग डिवाइस। इनमें से कौन सा शब्द या व्यंजक Computer प्रिंटरों से संबंधित नहीं है? तो देखिए टोनर है, कार्टिज है, स्पूलर है, ये आपके प्रिंटर से संबंधित टर्म्स होती हैं, लेकिन फ्लैट पैनल जो होता है वो आपके मॉनिटर से संबंधित टर्म्स होती है, ये प्रिंटर से संबंधित नहीं होती, इसलिए फ्लैट पैनल क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। Computer मॉनिटर का जो रेजोल्यूशन होता है उसका मापन किस में होता है?
रेजोल्यूशन का मापन किस में होता है? तो प्रति इंच डॉट्स की संख्या के अंतर्गत Computer मॉनिटर का रेजोल्यूशन का मापन किया जाता है, प्रति इंच डॉट्स की संख्या में। ऑडियो सिग्नल आउटपुट करने के लिए इनमें से किस पोर्ट का उपयोग किया जाता है? ऑडियो जो सिग्नल होता है उसको आउटपुट करने के लिए अपन HDMI port का उपयोग करते हैं। इनमें से कौन Computer के सीपीयू का भाग नहीं होता? तो arithmetic logic unit, arithmetic logic unit यह आपका सीपीयू का भाग होता है, कंट्रोल यूनिट भी होता है और मुख्य मेमोरी भी होती है, लेकिन माउस आपका सीपीयू का भाग नहीं होता। इनमें से कौन Computer हार्डवेयर के रूप में वर्गीकृत नहीं है? तो देखिए माउस है, मॉनिटर है, हार्ड डिस्क है, ये सारे आपके हार्डवेयर के रूप में होते हैं, लेकिन डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो होता है DBMS के नाम से इसको अपन जानते हैं, ये Computer हार्डवेयर के रूप में वर्गीकृत नहीं होता। Computer जॉयस्टिक क्या है? तो Computer जॉयस्टिक एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है जो कि वीडियो गेम वगैरह खेलने के लिए काम में ली जाती है। तो ये एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। इनमें से कौन सा शब्द Computer के कीबोर्ड से संबंधित नहीं है? तो देखिए Q W E R T Y, तो ये तो बिल्कुल कीबोर्ड से संबंधित है। Computer में जब अपन कोई भी लेटर इंटर करते हैं तो कीबोर्ड में जो अल्फ़ाबेट लिखे हुए होते हैं उसमें पहली ही लाइन कीबोर्ड के ऊपर Q W E R T Y लिखी हुई होती है, यहाँ से शुरू होती है। फंक्शन कुंजियाँ बारह होती हैं, एफ बारह तक, एफ वन से लेकर ये आपकी कीबोर्ड से संबंधित होती हैं। न्यूमेरिक कीपैड है वो कीबोर्ड में होता ही है, लेकिन मास्टर कुंजी ये कीबोर्ड से संबंधित नहीं होती, इसलिए मास्टर कुंजी इसका आंसर हो जाएगा। एक बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र के चिन्हित उत्तर पुस्तिका को स्कैन करने के लिए प्रयुक्त जो इनपुट डिवाइस होती है उसको अपन ऑप्टिकल मार्क रीडर के नाम से जानते हैं, OMR इसका आंसर हो जाएगा। जो भी कंपटीशन वगैरह की एग्जाम होती हैं वो इसी के द्वारा उसकी कॉपी चेक होती है। SMPS का फुल फॉर्म आपको बतानी है, तो switch mode power supply, SMPS की फुल फॉर्म होती है switched mode power supply. CPU का वह भाग जो कि तार्किक संक्रियाएं लॉजिक ऑपरेशंस निष्पादित करता है, तो ये अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट इसको संपादित करने का कार्य करता है। सीपीयू का वह भाग यानी कि अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट जो कि तार्किक संक्रियाएं निष्पादित करता है उसको ALU के नाम से जानते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस इनमें से कौन सी है? तो प्रोजेक्टर जो है वो एक आउटपुट डिवाइस का है, तो एक इनपुट डिवाइस है इन चारों में से जिसका उपयोग Computer के किसी व्यक्ति की आवाज़ को सहेजने के लिए किया जाता है, तो माइक्रोफोन का उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस नहीं है? तो इसके अंदर एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस का उदाहरण ये नहीं है। इनपुट डिवाइस है इसके अंदर, लेकिन पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है। ट्रैक बॉल जो कि आपकी माउस के अंतर्गत बीच में आती है, बीच वाला जो बटन होता है उसको ट्रैक बॉल बोलते हैं। जॉयस्टिक भी है और डिजिटाइजिंग टेबलेट भी है, लेकिन इसके अंदर इसका उदाहरण नहीं है। इसके अंदर इसका आंसर हो जाएगा। डैश विभिन्न रंगों वाली निरंतर रेखाएं उत्पन्न करने वाला एक आउटपुट डिवाइस कौन सा है? तो ये आपका प्लॉटर हो जाएगा।
प्रिंटर का रेजोल्यूशन का मापन किसमें होता है? तो इंच प्रति डॉट्स में होता है, ठीक है, प्रति इंच डॉट्स में इसका मापन किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन एक हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है? कौन सी एक hard copy in output device है? तो लेजर प्रिंटर जो है वो आपकी एक हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है। एक इम्पैक्ट प्रिंटर है, तो जो डॉट मैट्रिक्स जो प्रिंटर है वो एक आपका इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है। पिक्सल की वह संख्या जिसे डिस्प्ले स्क्रीन समायोजित कर सकती है उसे निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? तो उसे रेजोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। पिक्सल्स की वह संख्या जिसे डिस्प्ले स्क्रीन यानी कि आपकी जो मॉनिटर स्क्रीन है वो समायोजित कर सकती है उसको अपन रेजोल्यूशन के नाम से जानते हैं। ध्वनि को रिकॉर्ड और निष्पादित करने के लिए किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो साउंड कार्ड का उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस Computer में संग्रहित या फिर स्टोर डेटा की हार्ड कॉपी उत्पन्न करता है? तो प्रिंटर ये कार्य करता है। एक स्कूल में शिक्षक 50 छात्रों के एक समूह को एक वीडियो दिखाना चाहते हैं तो वो निम्नलिखित में से किसका उपयोग करते हैं, कौन सी डिवाइस का? तो वो प्रोजेक्टर का उपयोग करते हैं। एक इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, डेजी व्हील जो प्रिंटर होता है वो एक इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है, ठीक है। देखिए इम्पैक्ट प्रिंटर होता है और एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। ये Computer के प्रिंटर के दो मुख्य रूप से भाग हैं, इसमें अलग अलग Computer इसमें बटे हुए होते हैं। तो या तो आपको एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण कौन सा है या फिर नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण कौन सा है। तो इसमें पूछा था इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा है, तो डेजी व्हील जो प्रिंटर होता है वो इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है। बाकी ये तीनों आपके नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मैटिक और लॉजिकल ऑपरेशन निष्पादित करता है? तो थोड़ी देर पहले अपन ने बात की थी जो ए एल यू होता है, ठीक है, और जो कंट्रोल यूनिट होती है ये आपके सी पी यू के ही भाग होते हैं, इसलिए सी पी यू क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। एक इमारत के ग्राफिक डिजाइन प्रिंट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस सर्वाधिक उपयुक्त होता है? तो प्लॉटर सर्वाधिक उपयुक्त होता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्रोसेस की गई सूचना को उपभोक्ता के लिए उपयोगी में रूपांतरित और प्रस्तुत करता है? तो ये सीधी सी बात है, यहाँ पर आपको पूछा है सूचना को उपभोक्ता यानी कि यूजर के लिए उपयोगी और रूपांतरित प्रस्तुत करने का कार्य आउटपुट यूनिट करती है। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से विषम का आपको चयन करना है। देखिए laser jet printer, touch pad, light pen और स्कैनर, तो ये तो तीनों ही इनपुट के उदाहरण है, जबकि लेजर जेट प्रिंटर जो है वो एक आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है, इसलिए विषम का आपको यहाँ पर चुनाव करना था, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो स्पीकर है वो तो आप सभी को पता है आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है, ये इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं होता। एम आई सी आर यानी कि जो बैंक उद्योग होते हैं उसमें चेक को जब अपन कैश करवाते हैं तो वहाँ पर एम आई सी आर जो मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर होता है उसका प्रयोग किया जाता है। ओ एम आर ये भी इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। ट्रैक बॉल भी इनपुट है, लेकिन स्पीकर जो है वो आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है। मोशन डेटा को Computer या दूसरे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों में प्रविष्ट करने के लिए किस इनपुट डिवाइस का उपयोग किया जाता है? मोशन डेटा को Computer या फिर दूसरे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में प्रविष्ट करने के लिए ट्रैक बॉल जो इनपुट डिवाइस होती है उसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। तो 100 क्वेश्चन के बारे में अपन बात कर चुके हैं Computer के, और 200 से भी ज़्यादा क्वेश्चन के बारे में अपन बात करने वाले हैं, उसके अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, अपने दोस्तों के साथ में इसको आप शेयर कर देना ताकि उनको भी अपनी स्टडी में बेनिफिट मिल सके। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thanks for listening, God bless you all.